Hi guys welcome back to chemical videos. आज की इस छोटी सी वीडियो में हम लोग देखने वाले कैसे हम लोग बहुत आसानी से जिस जगह पे मिक्सर मशीन रहता है उसका आसपास को clean कर सकते हैं और साथ ही साथ switch board को clean कर सकते हैं। गाइस पर्सनली मैं जब भी किसी के घर में विजिट करती हूँ, मैं देखती रहती हूँ क्या क्या चीज़ें उनके घर में गंदा है और रीज़न भी मैं फाइंड करती हूँ कि आपने इस जगह को क्यों नहीं साफ़ किया। मैं अपने सारे रिलेटिव्स के घर भी जाती रहती हूँ तो मैंने देखा है जिस जगह पे मिक्सचर मशीन रहता है या तो मिक्सचर मशीन जो प्लग में रहता है वो switch board बहुत ज़्यादा गंदा होता है। मैंने बहुत सारे लोगों से पूछा आप इसको clean क्यों नहीं करते? तो बोलते हैं कि हफ्ते में एक बार हम लोग wall तो clean कर लेते हैं, बट हम लोग switch board को clean कैसे करें समझ में नहीं आता है, इसीलिए हम लोग switch board को clean नहीं करते हैं। तो आज के इस छोटे से वीडियो में आप देखने वाले हैं जहाँ पे मिक्सचर मशीन में मसाला मिक्सिंग होता है वो जगह को, उसका switch board को हम लोग कैसे बहुत आसान तरीके से clean कर सकते हैं। इस kitchen को clean करने के टाइम पे हमेशा कोशिश करिएगा kitchen क्लीनर ही यूज़ करें और साथ ही साथ switch board को जब clean करें तब कोशिश करिएगा, ध्यान में भी रखिएगा कि पानी का बिल्कुल ना यूज़ हो। अब इस केस में आप कैसे clean कर सकते हैं, आपको सबसे पहले जब wall है जहाँ पे गंदगी है वहाँ पे आप क्लीनर को स्प्रे कर लीजिए, हल्का सॉफ्ट स्क्रबर से स्क्रब कर लीजिए। कॉर्नर clean करने के लिए kitchen का जो wall का कॉर्नर होता है उसके लिए आप सॉफ्ट ब्रश का यूज़ कर सकते हैं। switch board को clean करने के लिए आप ब्रश में क्लीनर को स्प्रे कर लीजिए, उसके बाद ब्रश के थ्रू switch board को clean करिए। जैसे ही आपको लगे कि आपका switch board clean हो गया है तो ड्राई क्लीन माइक्रोफाइबर क्लोथ से वाइप कर दीजिए। ये प्रोसेस को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका kitchen का switch board भी clean हो जाएगा और साथ ही साथ जो जगह पे मसाला का बहुत ज़्यादा स्पॉट है वो भी clean हो जाएगा और कोई ऑयली स्पॉट भी नहीं रहेगा। गाइस हम लोग switch board को, kitchen का wall को, मिक्सर मशीन का wall को, मिक्सर मशीन का switch board को बहुत आसानी से clean कर सकते हैं। बस क्लीनर को स्प्रे करना है, एक माइक्रोफाइबर क्लोथ चाहिएगा वाइप करने के लिए, सॉफ्ट स्क्रबर चाहिएगा जिससे हम लोग स्क्रबिंग कर सके और एक सॉफ्ट ब्रश भी चाहिए होगा जिससे हम लोग switch board या kitchen का कॉर्नर को clean करने के पर्पस यूज़ कर सके। गाइज आपको मेरा ये wall cleaning and switch board cleaning का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करिएगा और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you guys.